हेलो फ्रेंड्स आज हम आलू की बहुती अच्छी और टेश्टी रेसिपी बनाएंगे ये बच्चो और बड़ो दोनों को पसंद आती है और आप इसे नाश्टे में डीनर में लंच में जब भी आप कमन करें आप बना सकते हैं इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए है चार मीडियम साइज के आलू जैसा की आफ वीरो में देख सकते हैं 2 मीडियम साइज की प्याज आलू को हमें इस तरह से काद्व कस कर लेना है या फिर एक गलास या बाउल की हेल्प से जिसका दली है वो फ्लैट हो उसकी हेल्प से पी आप मैश कर सकते हैं लें अगर आप हो जाता है quantity में बना रहे हैं कत्व कस करने से यह अच्छे से मैस हो जाता है और हमारा काम भी जल्दी हो जाता है अब मैंने जो प्याज ली ती इनको भी बारीक चोप कर लिया इसी के साथ हम डालेंगे इसमें अपने टेक्ष के कोडिंग मसाले में अब सबसे पहले डालेंग वो अच्छे से मिक्स हो जाए अब आप मुझे यहां पर देखकर बताईए कि मैं क्या बनाने वाली हूँ आपको कुछ समझ आया अगर हां तो वीडियो को पोश्च कीजिए और कोमेंट बोक्स में लिखकर बताईए कि हम क्या बनाने जा रहे हैं यह देखिए हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं अब हम इन्हें मिक्स करके एक तरफ साइड में रख देंगे इसी के साथ मैंने लिया है यहां पर नोर्मल गेहूं का आटा जिसे मैंने गूत करके पहले ही रख दिया था अब तो आपको देखकर समझ आई गया होगा कि हम क्या बनाने वाले हैं हम बनाने वाले आलू और प्याज का प्राठा कुछ लोग इसमें भूत सारे मसाले चैसे आम चूर और गरम मसाला भी डाले सिंपल ही बनाती हूं क्योंकि सिंपल का टेष्ट भी अच्छा आता है साथ ही एसटिटी वगरा की प्रोब्लम नहीं होती है आप एक बार इस प्रेशे से फिल कर सके जो कुछ लोगों की शिकायत होती है कि हमारा इस्टप पराठा अच्छा नहीं बनता है या हमारी जो इस्टफिंग होती हो बहां निकल जाती है इस तरीक से अगर आप बनाएंगे तो आप काफी सारी स्टपिंग भी उसमें भर सकते हैं और आपका अच्छा ही आएगा बस कोशिश करें जो आपकी स्टपिंग है जैसे आलू की स्टपिंग मैंने याँ पर बनाई है तो आपका आलू बहुत ज्यादा बोयल ना हो आज हलांकि मेरा भी आलू थोड़ा सा ज्यादा बोयल हो चुका है लेकिन अगर थोड़ा सा टाइट रखे क्योंकि मैं थोड़ा सा कोशिश करते हूं कि एक साथ दो से तीन लोई कम से कम बना कर रहूं ताकि जब कोई खाने बैठे तो गयपना हो और मेरे फटाफटे परांठे तैयार होते रहें इसके साथ मैंने दूसरी लोई भी तैयार करके दिखाती हूं आपको उसी तरह से ए लोई बावल की सेभ देनी है और उसमें आपको एक से दो चम जितना भी उसमें आसली से आजाए आपको फिलिंग भर सेंहें और उसके बाद आपको इसे चाहुद और जिखा जा रहा हैहा है बंद कर लेना है और रोज से रहback देनी है इस तرह से करके मैंने आप देख सकते हैं 3 लोई तयार कर ली है अब मैं इनमे से एक लोई को लूँगी और उसे चकले बेलन पर रख करके रोटी की तरह जैसे कि हम नोर्मली रोटी बनाते हैं रोल कर लूँगी पहले हमें थोड़ा सा बेलना है जब हमें लगे कि अब थोड़ा सा चिपकना शुरू हो गया है ये कुछ चीजे एक्सपिरियंस से आती है उसके बाद आपको रोटी में फिर से सुके आते में रैप कर लेना है और उसके बाद हमें उसे फिर से बेल लेना है जितने साइज का अब इसी के साथ मैंने गैस पर तवा गरम होने के लिए रगाता तब हमारा गरम हो चुका है अब हम इस पर डालें पराथा जो हमने बेल कर रखा था और इसको अच्छे से सब्सक्राइब अब तक हम दूसरा पराथा भी बेल कर तयार कर सकते अब पराथा इस तरह से जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है उस पर गोल्डन चिट्टिया पढ़ जाएं तब आपको उसे टैन कर देना है और उसके बाद प्लेट कर देख लेना है कि नीचे से पराथा अच्छे से सीखा है नहीं जब वो दोनों तरफ से अच्छे से सीख जाए आपको पराथा करते हैं किता हैं अब अगर मीडियम फ्लेम पर सेखते हैं तो पषुती क्रिस्पी बनता है और बहुतै अच्छा लगता है कि रसे करके मैंने तीनों इस पराथं पना लिए